आज के समारों के अध्यक्ष श्री देश पांडे जी, जनरल बेबूर, श्री सुधीर भड़के, श्री दाते, श्री दामले जी, पुरंदरे जी, श्री जोशी, देवियों और सज्जनों, मुझे बार-बार अतिती कहा जा रहा है, मुझे बार-बार अतिती कहा जा रहा है, मुझे शब्द प्रयोग पर आपत्ति है, तिती अतिती वो होता है, जिसके आने की तिती तेरे ही होती है, जो अचानक आठ टपक पड़ता है, बिना बुलाया आ जाता है, उसको भी हमने देवता मान कर स्वागत करने की प्रमपरा डाली है, लेकिन मुझे अतिती कहा जाए, इसे मैं पसंद नहीं करता है। एक तो आज के काईरिकम का रूप ऐसा है, कि उसमें कोई महमान बन कर आना नहीं चाहेगा, सभी मेजमान बनना चाहेंगे। दूसरी बात ये है, कि सावर कर जी की, इसमर्ती में आयो जिस समारो, किसी अतिती का मौताज नहीं है, जो भी आएगा, सावर कर जी की इसमर्ती में अपनी श्रद्धान जली अर्पित करने के लिए आएगा। पिर मैं पुणे इतने बार आ चुका हूँ, कि अगर महमान का दर्जा कभी था तो वो खत्म हो चुका है। अभी थोड़े दिन पहले, माराट की दुशकार, परिस्टिती का अध्यन करने के लिए, मुझे इदर आने का उसर मिला था, और पुणे के आसपास, जो राहत के कारी चल लेएं, लोगों को रोजगार देने के काम चल लेएं, उन्हें मुझे देखने का उसर मिला था। उस समय जोशी जी ने मुझे कहा था, कि मैं कारीकर में आओ, लेकिन मैं तैयार नहीं हुआ था। भारती जंता पाटी के अज्जक्ष पस्से मुक्थ होने के बाद, मैं किसी कारीकर में बंदरा नहीं चाहता था। दिल्ली के अदिवेशन की समाप्ती के तुरंत बाद, निकलना संभव होगा या नहीं, ये भी मेरे सामने एक प्रश्ण था। लेकिन जब जन्रल बैबूर का पत्र मुझे पहुचा, तो मैंने सोचा अब जन्रल का आदेश आ गया है, मैं सिपाही के नाते उसको टालने की गलती नहीं कर सकता। मुझे बड़ी प्रसंदता है, मैं अपने को सवभाग्यशाली समझता हूँ, मैं आज इस कारक्र में उपस्थे थो सका हूँ, एक तो सावरकर्जी के प्रती, मैं अपनी श्रद्धानी वेदन करने के लिए आया हूँ, दूसरे श्रीप पुलदेश पांडे का भाशन सुनने का भी मुझे थोड़ा सा लोग था, दिल्ली में उनके दर्शन हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने दिल्ली छोड़ दी, और दिल्ली का सांस्कृतिक, साहितिक जीवन थोड़ा सा रिक्त हो गया, थोड़ा सा अकिंचन हो गया, देश पांडे जी बहुमुकी प्रतिभा के धनी है, मराठी भाषा को, मराठी साहित्य को, श्री पुलदेश पांडे जैसे, कलम के धनी, पाकर सचमुच में अभिमान होना चाहिए, सावरकर जी, एक व्यक्ति नहीं है, एक विचार है, एक चिनगारी नहीं है, एक अंगार है, मन वचन और कर्म में जैसा तादात में, जैसी एक रूपता, सावरकर जी ने, अपने जीवन में प्रकट की, वो अनूठी है, अलवकिक है, उनका व्यक्तित्व, उनका कृचित्व, उनका वक्तित्व, और उनका कवित्व, जिसकी देशपांडे जी ने बड़े विस्तार के साथ चर्चा की है, सावरकर जी के, जीवन को ऐसा आयाम प्रदान करते हैं, कि विश्व के इतिहास में, सावरकर जी हमेशा इस याद किये जाएंगे, जब जब कोई पराधीनता के खिलाफ, संघर्ष करेगा, अन्याए के विर्ध लड़ाई के मैदान में कूदेगा, जब जब जीवन के बलिदान की बेला आएगी, जब जब सर्वस्त्व का समर्पड करके, मात्र भूमी को, खोई मात्र भूमी की, खोई हुई स्वाधीनता को प्राप्त करने का ख्षणुपस्तित होगा, संसार भरके स्वतंत्रता के लिए लड़ने वाले लोग, जिन अनेक महापुरुशों का इस्मर्ण करेंगे, और इस्मर्ण करने के बाद, बलिकी वेदी पर, अपने जीवन का उत्सर्ग करने के लिए आगे बढ़ेंगे, स्वातंत्र वीर सावर कर, विश्व के उन महापुरुशों की मालिका में, एक चमकते हुए देदी प्यमान, रत्न की तरह से शोभाए मान होगी, सावर करजी ने, गेरी बाल्डी से, मैदिनी से, प्रेरणा प्राप्त की, लेकिन वो स्वैम में एक प्रेरक शक्ती बन गए, बाल्य आवस्था से, स्वातंत्र लक्षमी की उपासना, ग्यारा वर्ष की उमर में, सवाई मादो सीन के बारे में, फाट का लिखना, फिर चाफे कर रानने के संबंद में फाट का लिखना, और उसी समय संकल्प करना, मैं देश की स्वाधीनता के लिए संघर्ष करूँगा, सावरकर जी पूर्व जन्व को नहीं मानते थे, देश पाण देव जी भी नहीं मानते, मगर ग्यारा वर्ष की उमर में स्वातंत्रता का संकल्प पैदा होना, अगर इसमें कोई पूर्व जन्व का संसकार हो, तो मुझे आश्चर यह नहीं होगा, मुझे कोई चमतकार नहीं होगा, आप कह सकते हैं कि मैं बुद्धिवादी नहीं हूँ, लेकिन जब अलोग कि प्रतिभा के दर्शन होते हैं, व्यक्ति समानें, लेकिन व्यक्ति की ख्षमता आया लगे, हमारे देश में त्वतंत्रता के लिए बलिदान देने वालों की एक लंबी परमपरा उत्पन्वी है, गरान्तिकारियों से भरा हुआ इस देश का इतिहास है, महाराष्ट से, बंगाल से, पंजाब से, ब्रिटिस्थामराज जवाद की समाप्ती के लिए सशस्त्र संगर्ष करना होगा, बिना हत्यार उठाए आजादी नहीं मिलेगी, कविगोविन्द के शब्दों में, बिना युद्द के स्वतंत्रता किसको मिली है, इस परजिन का विश्वास था, उन्होंने बलिदान की पराकाश ठा कर दे, सावर कर माने तेज, सावर कर माने त्यार, सावर कर माने तप, सावर कर माने तत्व, सावर कर माने तर्क, सावर कर माने तारुन्य, सावर कर्माने तीर, सावर कर्माने तलवार सावर कर्माने तिल मिलाहट सागरा प्राण तल मडला तल मलाती हुई आत्मा सावर कर्माने तितीक्षा सावर कर माने तीखापन सावर कर मन जे तिखट कैसा बहुरंगी व्यक्तित कविता और क्रांती कविता और क्रांती तो साथ साथ चल सकती है मगर कविता और क्रांती का साथ चलना बहुत मुश्किल है कविता हमारे कलपना शब्दों के संसार का सरजन उची उड़ान और कभी कभी उची उड़ान में अगर धरातल से पाउ उड़ जाएं वास्त विक्ता से नाता तूड जाएं तो कभी को शिकायत नहीं होगी उसके आलोचक भी इस बात के लिए उसकी ठीका नहीं करेंगी मगर सावरकर जी का कभी उची से उची उड़ान भरता था सावरकर में उचाई भी थी और गहराई भी थी मगर उन्होंने यथार्थ की धर्टी से कभी नाता नहीं पूराई मैंने सेल्विलर जेल में अंदमान बीट में वो कोठरी देखी है जिसमें सावरकर जी को अपने जीवन का बहुत महत पूरंश तिल तिल जल कर मिठाना पड़ा था सावरकर जी की अचिरिक्त सुरक्षा का प्रबंद था कमरे के बाहर काल कोठरी के बाहर एक कोठरी और कैदियों से तो दालान में जाकर मिला जा सकता था सावरकर जी की कोठरी के आगे भी ये कोठरी बना कर सीख्चे खड़े कर दिये गए सागर का किनारा पता नहीं सागर सागर और सावरकर का क्या संबन था गोदावरी ने भी सावरकर जी को प्रभावित किया था वो जिस तरह से जहास सागर में कूठ पड़े सुतन्तुता के लिए छलांग लगा दी उत्ता और सागर की तरंगें अनंत सागर अपार जलराशी कहां किनारा है कौन सा ठिकाना मिलेगा इसका भरोसा दिए मगर अंतक करण में एक संकल्प मैं पराधिंता स्विकार ने करूँगा ऐसा संकल्प ऐसा पराक्रम ऐसा पाउरश सागर से दो दो हाथ करने का फैसला और फिर उन्हें सागर के किनारे काले पानी की सजावा ने वह कोलू भी देखा है जिसमें कैदियों को जोत कर तेल लिकालना पड़ता था सागर करजी ने अपनी जीवनी में इन सारे प्रसंगों का उलेक किया है मगर उस सागर के किनारे जेल में बंद सावर कर चांद से बाते करते थे चांद को लहना देते थे उपालम देते थे संदेश देते थे उस समय कि उनकी अनेक कविताएं ऐसी हैं जो विश्व के इतिहास में विश्व के साहित्य में अपना स्थान रखती है उन कविताओं में उद्वेग भी है आवेग भी है सम्वेग भी है वो शब्दों के शिल्पी थे नगर भावनाए उदाथ लक्ष को उनों ने कभी आँखों से तरोहित नहीं होने दिया सावर कर जिसे मेरा परिचे एक पहले कवी के नाते होगा उनके करांदिकारी स्वरूप से तो सभी लोग अवगत थे मुझे कविताओं में थोड़ी सी रूची संग के साथ मेरा संपर्क सावर कर जी की कविताओं का गायन मेरे लिए मराठी समझना मुश्किल था लेकिन मैंने थोड़ा थोड़ा सीखने का प्रेतर किया मैं ग्वालियर का हूँ और ग्वालियर की अपनी मराठी है वर्चा मजला खाली आहे यह पुणे वालों की समझ में नहीं आएगा यह मजला पर लिचे कैसे हो सकता है मगर एक ग्वालियर ने मराठी में जो योगदार थिया है यह उसका सबूत है मैंने सावरकरजी की कोई कुछ कमिताओं का हिंदी में अनुवात करने का प्रेटर किया मैं चमत करते रह गया कोई क्रांतिकारी होते हुए इतना अच्छा कभी कैसे हो सकता है कोई कल्पना के आकाश में उड़ते हुए क्रांतिकी आग को कैसे धदका सकता है सुलगा सकता है नगर कल्पना की स्रिष्टी और यथार्थ की स्रिष्टी दोनों का सावरकर ने समन्वे कर दिया यह समन्वे वाग्त कट है ने नगर जैसा मैंने प्रारम में उनले किया सावरकर के जीवन की समग्रता ऐसे अनूठे गुड़ों से फरी हुई है प्रखर राष्ट्रवाद समझोता न करने वाला राष्ट्रवाद जीवन का चणचण और शरीर का कणकण मात्र भूमी की स्वतंतिता के लिए समर्पड कर देने वाला राष्ट्र प्रेम मगर उसके साथ मूल गामी समाज सुधारक की भूमी का बैठ़ कभी के बाद अगर सावर करका कोई स्वरूप मुझे सबसे ज़्यादा आक्रिष्ट करता है तो वो समाज सुधारक का रूप है रतनागिरी की नजरबंदी में उस समय लिखी गई कविताएं देखिए बाल विधवा की पीड़ा एक तो विधवा और उस पर बाल विधवा पुनर विवापर प्रतिबंद ऐसी अभागी नारी कहा जाएं सावरकर बड़े-बड़े प्रशनों में उल्जे थे उस समय स्वतंत्रता से बढ़कर और कौन सा प्रशनों हो सकता अगर सावरकर दृष्टा भी थे समाज के शिन्पकार भी थे विक्रितियों से लगने वाले योद्धा भी थे कुरीतियों का निर्मूलन करने के लिए कचिबत समाज सुधारक भी थे आज अगर सावरकर जीवित होते तो सावरकर की थीर गंभीर बानी में शाह बानों की विथा प्रकट होती मुखरित होते सतर साल की नारी पती द्वारा पर चकता पच्चों की मां कहा जाए किसका दर्वाजा खटगटा है और अगर सावरकर जी शावारों के लिए बोलते तो कोई उन पर आक्षेप नहीं ले सकता था क्योंकि उनके लिए नारी नारी में अंतर नहीं था उनके लिए संप्रदाय संप्रदाय में भेज नहीं था उनके अंतक करण की पीड़ा देदना का पारावार कुरीतियों से लड़ने की उनकी मनोस्थिती ये किसी एक वर्गिया एक संपरदाय तक सीमित नहीं थे ये सभागे देश में आज भी अस्परश्यों के लिए मंदिरों के दरवाजे बंदें कुछ मंदिरों के दरवाजे बंदें गांदी जी ने तो हर जनो धार की बाद में कहिए सावर कर जी ने पहले गए मेरे लिए दरवाजे खोल दो एक उनकी प्रसित कविता अमराठी की मला देवांसा दर्शन घेवू या मुझे देव का दर्शन ले ले मेरे लिए मंदिर के कपाट बंद मत करो भगवान और भक्त के बीच में कोई खड़ा न रहे कितनी वेदना है कितनी व्यथा है मुझे भगवान के दर्शन लेने दो कुरीतियों में पढ़कर हम भगवान और भक्त के बीच में भी खड़े हो गए सावर करके सामने एक ऐसे समाच का स्वरूप था जो अतीत की रूडियों से बद्ध नहीं होगा पतित पावन के धरभार में कौन किसको रोकेगा उस समय भी लोग रोके जाते थे आज भी रोके जा रहे हैं कहीं कहीं रोके जा रहे अभी राष्ट पति एक मंदिर में जाना चाहते थे उन्होंने पूछा क्या मंदिर सब के लिए खुला है पुजारियों ने का नहीं मंदिर सब के लिए खुला नहीं है मुझे खुशी है राष्टपती ने उस मंदिर में प्रवेश नहीं किया इस मंदिर के दौर सब के लिए खुले नहीं है उस दौर के बाहर कल पुना कर ये कोई खड़ा होकर खैरा है हम दूसरों को दोश देते हैं उन्होंने हमारे समाज के कुछ लोगों को बरगलाने की चेश टाक किये मगर सावरकर की दृष्टी से हम देखे हैं हिंदू समाज कि अभिशाब को हिंदू समाज की दुर्भल ताक को हम अगर पराधीन हुए हम आज अगर अपने घर में सम्मान के साथ जीवित नहीं है तो इसके लिए परकी इतने दोशी नहीं है दोश हमारा अपना है हमने समाज को बाट दिया कभी बन विवस्था का उपियोग रहा होगा तो रहा होगा लेकिन उसके कारण जब दीवारे खड़ी होने लगी व्यक्ति व्यक्ति को छोटा समझा जाने लगा कोई बड़ा बन गया कोई छोटा बन गया समाज के एक पाखंडित होगी विदेशियों ने उसका लाब उठाया हम कभी विदेशियों से नहीं हारे हमने तो अपनी तलवार से अपने देश को जीत कर दूसरों के सुपुर्द कर दिया इतिहास साक्षी है प्रासी की लड़ाई में जितने लोग मैदान में लड़ रहे थे उससे ज़्यादा लोग मैदान के बाहर खड़े होकर तमाशा देख रहे थे लड़ाई का परिणाम सुनने की पृतिक्षा कर रहे थे देश के भागिका निर्ड़े होने जा रहा था मगर उस निर्ड़े में सारा देश शामिल नहीं था विदेश मंत्री के नाते में अफगानिस्तान गया था आपको सुनकर ताज्जब हो गया अफगानिस्तान के अपने मेजबानों से मैंने कहा मैं गजनी जाना चाहता हूँ गजनी पहले मेरी बात उनकी समझे नहीं आई कहने लगे गजनी तो कोई टूरिस्टी स्पॉर्ट नहीं है गजनी में कोई फाइव स्टार होटल नहीं है गजनी में आप जाकर क्या करेंगे कि गजनी में आप जाकर क्या देखेंगे मैं उन्हें पूरी बात नहीं बता सकता मेरे हरदय में कहीं गजनी काटे की तरह से चुबरा है जब से मैंने गजनी से आए एक लुटेरे की कथा पढ़ी है और किशोरा वस्था में पढ़ी है मैं देखना चाहता था वो गजनी कैसा है आपको सुनकर ताज़ब होगा महमूद गजनी का अफगानिस्तान के इत्यास में कोई स्थान नहीं है गजनी चोटी सी जगा है चोटा सा गाउं है कल पना करिये सेकड़ों साल पहले वाद धूर उड़ती थी जोपड़िया थी मगर एक लुटेरा लुटेरों को इखटा करता हुआ सौने की चड़िया को लूटने के लिए चला आया आपस की फूट से जो राजा है वो लड़ेगा जो शत्री है वो लड़ेगा हमने समाज के बहुत बड़े वर्कों लड़ने के अधिकार से बंचित कर दिया हमने उन्हें हतियार नहीं उठाने दिया मार्शल नौन मार्शल के आधार पर हमने समाज को बाट दिया वो लिठेरा सौमनाद के मंदिर तब चला गया पुजारी देखते रहे मंदिर की पूजा भट्तों को करना पड़ती है मंदिर तो एक प्रेड़ना का केंडर है मैं देशपांडी जी की तरह से नास्तिक नहीं हूँ नगर उनकी नास्तिकता में भी जो आस्तिकता है मैं उसका आधर करता हूँ उसका सम्मान करता हूँ वो जिसा आत्म विश्वास से नास्तिक होने की बात कहते है तो मैं उनसे कहना जाता हूँ वो सचमुच में नास्तिक नहीं है जिसकी आस्तिकता है जिसका विश्वास है वो नास्तिक कैसे हो सकता है विश्वास किसमे है ये बड़ी बात नहीं है विश्वास है या नहीं हमने समाज के बहुत से बड़े बर्को विश्वास हीन बना दिया लोगों ने हत्यार नहीं उठा है वेद पढ़ने के दरवाज़े बंद कर दे इसलिए हमारे हैं इसलिए हम पादा क्रांथ हुए अफगानिस्तान में मैंने एक बात और देखी मुझे जिस होटल में ठेराया गया उसका नाम तक कनिश्क अफगानिस्तान एक मुस्लिम देश है मुझे बड़ा ताच्चुप गुआ मैंने का कनिश्क यहां कहां से आए तो मेरे साथ अफगानिस्तान के विदेश मंतरी थे मैंने का कनिश्क आपका कौन लगता है कनिश्क से आपका क्या संबंद है कहने लगे कनिश्ख हमारा पूर वजए कनिश्ख हमारा पुर्खा है He was one of our four fathers मैंने का तब तो हमारे आपके पुर्खे एक है अफगानिस्तान के लोगों ने उपासना पधती बदली है सौंस्कृती नहीं बदली आज के भारत के परिवेश में यह सुनने के बाद थोड़ा विचित्र लगता है हमारे यहां तो धर्मान तरण के साथ राष्ट्रान तरण होता है ऐसा दृष्ट दिखाई देता है पडोसी देशों में ऐसा नहीं हुआ है अब राम जन्म भूमी का मामला चलना है नहीं प्याख प्यद़ा रवी थे और जाप पेड़ा होए थे वह स्थान उनके मंदर के लिए प्रिवट किया जाए या न किया जाए वो इंडोल अश्या से आये थे वो मुसल्मान है क्याने लगे हम दो समझते थे के राम के लिए सारे भारत में आधरोंगा सम्मान होगा हमने का यह आप ने कैसे समझा कहने लगे आप तो इंडोनेशिया आ चुके है इंडोनेशिया में बहुत से लोगों ने इसलाम स्विकार कर लिया मगर श्री राम को विस्मर्त नहीं किया श्री राम को भुलाया नहीं इंडोनेशिया के बाली द्वीप में एक महीने रामाईड की लिला होती है मैं उस समारों में जा चुका हूँ उस समय भी विदेश मंतरी मेरे पास बैठे थे मैंने कहा ये रामाईड ये क्या हो रहा है मैंने कहा एक्सिलेंसी ये मंच पर क्या हो रहा है चानलिक एकसेलेंसी आपको पता होना चाहिए हम ने की मुझे तो पता है मगत दाता है के ले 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 किरा मइन ने इतहJan है ये लer आम है ये लख्षमन ऐसी अ है हमदे का इसे आपका क्या संबंद है? आप तो मुसलमान है क котором हमारा संबंद बहुत पुराना है हमारा तब का संबंद है जब हम मुसलमान नहीं हुए थे थाइलेंड की राजदानिय योद्ध्या कही जाता थाइलेंड की राजा को आज भी राम कहा जाता सावरकर जी ने हिंदू राष्ट की बात के लिए हिंदू राष्ट की बात के लिए हिंदू राष्ट की बात के लिए हिंदू राष्ट की बुनियादी तोर पर भारत हिंदू राष्ट है इससे कोई इंकार नहीं कर सकता, इससे कोई अस्वी कार नहीं कर सकता मेरे लिए हिंदु राष्ट भार्षी राष्ट पर्यायवाशी शम्द लेकिन सावरकर जी ने हिंदु राष्ट की बात कही तो हिंदी राज्ज की बात भी कही उन्होंने का राष्ट हिंदु है मगर भारत में हिंदी राज्ज होगा ऐसा राज्ज होगा जो मज़ब के आधार पर उपासना पद्दती के आधार पर भेद भाव नहीं करेगा समय की कमी से मैं सावरकर जी का वो धनर पढ़ कर सुनाना नहीं चाहता सावरकर जी ने कहा किस तवतित भारत में ना हिंदू राज योगा ना हिंदू राज योगा ऐसा राज्ज होगा जो सबकी चिंता करेगा सबके साथ म्याय करेगा मगर उन्होंने का राष्ट हिंदू राष्ट होगा राष्ट राज्ज में अंतर है ये अंतर हमें स्पष्ट करना चाहिए सावरकर जी के विचारों को लेकर बहुत भ्रम पैदा करने की कोशिश की गई मुझे खुशी है इस समारों का उद्गाटन करने के लिए सूचना मंत्री श्रीगाड गिलाए थे मुझे वो दिन भी याद है जब रेडियो से सावरकर की कविता ने सुनाई जादू वक्त बदल गया है जादू सर पर चड़ कर बोल रहा है महापुर्शों की कोई जादा दिन तक उपेक्षा नहीं कर सकता राज कारण की वज़े से सावरकर की उपेक्षा हुई सावरकर का हमने सही मूल यांकर नहीं किया मैंने तो बहुत कम उमर में सावरकर जी को देखा था सुना था बिन्दु मादो जोशी ने मेरी कविता का उल्ले किया हिंदू तनमन हिंदू जीवन रगरग हिंदू मेरा परिचय यह मैं दस्वे दर्जे में पढ़ता था उस समय की लिखी हुई कविता है लोग कहते हैं वो कविता लिखने वाला बाज पर ही अलग था जो राजकारण करने वाला बाज पर ही वो अलग है इसमें कोई सचाई नहीं है मैं हिंदू हूँ यह मैं कैसे भूल सकता हूँ किसी को भूलना भी नहीं चाहिए मगर मेरा हिंदू तो सीमित नहीं है संकुचित नहीं मेरा हिंदू तो हरिजन के लिए मंदिर के दर्वाजे बंद नहीं कर सकता मेरा हिंदु तो अंतर प्रांती, अंतर जाती, अंतर राष्ट्री, विवाहों का विरोध नहीं करता हिंदु तो सचमुच में विशाल है, मेरा हिंदु तो क्या हम तो एक कण की तरह से हैं सावर कर जी, एक परवत की तरह से हम लोग तो एक बिंदू हैं सावरकर सिंधू की तरह से मगर कण में भी बिंदू में भी वोई गुण है वोई ख्षमता है सावरकर जी को हम समझने का प्रेट्न करें सावरकर जी की विचारधारा का विचलेशन करें सावरकर जी के चिंतन के बारे में हम अनुसंधान करें और सावरकर के समझेश को घर घर तक व्यक्ति व्यक्ति तक पहुचाने का प्रेयास करें मुझे खुशी है यह समारो इसी निमित हो रहा है कि सावरकर घर घर तक पहुचाए जाएं मैं समारो की सफलता चाहता हूँ मैंने पूरे में आकर अपना कर्तव विकिया है अगर संचालक समिती इस कारिक्रम के सूत्रधार मुझे इस कारिक्रम के निमित कहीं और भी ले जाना चाहेंगे तो मैं अपनी सेवा हैं उनको समर्प्रित करता हूँ जैसे भी मैं खाली हो गया हूँ काम की तलाश में हूँ गौलियर वालों ने पार्लेमेंट से मेरी चुट्टी कर दिये पार्टी वालों ने अध्यक्षपस से मुझे मुक्ती दे दिये हम मेरे पास समय है और मैं अगर ये समय थोड़ा समय सावरकर जी के पर भी जो अन्याय हुआ है और जिसमें हम सब लोग शामिल थे उस अन्याय का थोड़ा सा परिवार्जन करने में लगा सकें तो आज का ये समारो सफल होगा बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल